ओम शांति। गुड मॉर्निंग। तपस्या की सीजन में हम ब्रह्मा वत्सों का भी विशेष दृढ़ संकल्प है और ऐसे महसूस होता है जैसे उस संकल्प ने बाबा को भी बांधा हुआ है। तो बाबा भी हमारे साथ साथ है और सहज ही श्रेष्ठ अनुभूति करा रहा है। ये परमात्मा उपस्थिति का प्रूफ है। तो इतना सुंदर समय और इतनी श्रेष्ठ प्राप्तियां इस ब्रह्म मुहूर्त अमृत वेले में बाबा अपने बच्चों को करा करके जो सारे पाँच हजार वर्ष का चक्र है उन सभी युगों में सबसे श्रेष्ठ पार्ट हम ब्रह्मावत्सों का होगा। उसी की ये बाबा रिहर्सल करा रहा है ना, वो संस्कार बाबा आत्मा में भर रहे हैं। अब उन संस्कारों को हमें इमर्ज रूप में कर्म करते स्मृति में रखना है कि सचमुच मैं वो श्रेष्ठ आत्मा हूँ। आदिकाल को देखो, मध्यकाल देखो, अंत और उसके बाद अपना अंतिम फरिश्ता स्वरूप देखो। तो जैसे हम घर से नीचे आए वैसे ही सतो प्रधान बन करके हमें अपने घर जाना है। और ये पार्ट हमने कल्प कल्पांतर प्ले किया है। बाबा कहता है मेहनत नहीं है, मैं मेरा किया हुआ पार्ट है, सिर्फ संकल्प से उसे इमर्ज करना है। तो ये बाबा हमें महसूस कराता है कि मैं वो दिव्य मूर्त दिव्य आत्मा हूँ। तो आप सभी ने अच्छी तपस्या की। अभी जब बैठे तब कैसे बैठे थे? ठंडा ठंडा क्यों जवाब देते हैं? किस किस ने अच्छी तपस्या की? हाथ खड़ा करो। हम्म, हाथ खड़ा करो। अच्छा, कैसे बाबा को याद किया?
कैसे याद किया? याद करते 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 आत्मा शांत हो जाती है। शांत हुए या याद करते करते वो अग्नि प्रज्वलित हुई जिससे आंतरिक खुशी और प्राप्ति का अनुभव किया। दो स्थिति, एक बैठे बैठे जब बहुत ऐसे होता है ना तो उस स्वरूप में आत्मा शांत हो जाती है। तो कौन सी स्टेज, स्टेज को अनुभव किया?
स्वयं स्वयं में निश्चय का अनुभव हुआ लेकिन दो तीन मिनट दो तीन दो तीन मिनट ही हुआ।
क्या किया शक्तियों ने?
ईश्वरी आत्मा
दो बातें कही,
कॉमेंट्री चालू थी तब शांति का अनुभव किया, लेकिन जब स्वरूप बना तब वो स्वरूप
नहीं टिके। और
बाबा हमारे साथ है ऐसा अनुभव।
बाबा हमारे साथ है ऐसा अनुभव किया। और क्या किया दुर्गा बहन?
बस देहधारियों से आत्मा दूर है ये।
आत्मा देहधारी से तो दूर है, अभी तो कहाँ देहधारी बैठे हैं। योग में क्या अनुभव किया?
योग योग में नहीं आना था, याद नहीं आनी देहधारियों से।
आती है क्या?
आती है कभी कभी।
आज क्या अनुभव किया?
बस यही कि आत्मा थोड़ी थोड़ी।
अभी भी लगन के साथ लगन से आ रहे हैं, लेकिन दूसरा एक शब्द ऐड करना है, हमें मगन होकर तपस्या करनी है। आप एक एक इतनी श्रेष्ठ आत्माएं हो जो वो इतने डिग्रीधारी आत्माओं ने जिसको नहीं पाया उसको आपने पाया है। और बाप खुद डायरेक्ट आपको उन शक्तियों और वरदानों से भरपूर कर रहा है। उस नशे में, उस ईश्वरीय खुशी में बैठो, थोड़ा सा परिवर्तन करो, लगन में मगन होना है तो माया नहीं आएगी। ये जो शांत हो जाते हैं ना, तो शांत का कारण क्या है? चिंतन खत्म हो गया, वो स्वरूप का अनुभव बंद हो गया, बस आत्मा शांत करते करते फिर दूसरी लहर आ जाती है। तो आज से और एक क्या टेंशन रखेंगे, थोड़ा अलर्ट होकर के बैठो, आया तो ऐसे नहीं करो, भगाओ उसको। अरे बाबा आकर के आँख इनको सकाश दे रहा है और ये खिड़कियां बंद हो रही हैं। इतनी प्राप्ति के लिए आप आए हो तो थोड़ा सा और अटेंशन देंगे तो अनुभूति कर सकेंगे और आपको लगेगा कि सचमुच बाबा क्या कमाल कर रहा है, बाबा हमें उड़ा रहा है। लेकिन सिर्फ मन की दृढ़ता चाहिए। साधारणता, कोई भी कारण से साधारणता को नहीं लाओ। देरी से सोए, ऐसा था वैसा था, कुछ भी नहीं। हम तपस्वी मूर्त बाबा के सामने बैठे हैं, बाबा इसमें शक्ति भर रहा है, वरदान भर रहा है। जो ये कान सुन रहे हैं उस स्वरूप को चिंतन से प्रैक्टिकल में महसूस करो। ठीक है? तो आज बाबा ने भी, बाबा हमारा शिक्षक है, कल कहा था ना कि मुरली कैसे सुननी है, स्टूडेंट बन करके बैठना है। तो आज भी कैसे बैठेंगे? तो आज टीचर ने आते ही परीक्षा ली है। बाबा ने कहा, बच्चों ने बाबा को याद किया? किया। तो आज बाबा ने कहा, बाबा को ये विचार चल रहा है कि एक सेकंड में सब बाबा को लिख करके दिखाएं कैसे बाबा को याद किया। एक सेकंड में लिखें। और बाबा ने प्रैक्टिकल क्लास में लिखवाया है और लिखाने के बाद बच्चों को बुलाया, दिखा करके जाओ क्या लिखा। फिर बाबा ने देखा, बाबा ने खुद भी लिखा, लेकिन जो बाबा ने लिखा था वो किसी ने नहीं लिखा। समझा? तो आप देखेंगे कि बाबा ने क्या लिखा और हमने कैसे बाबा को याद किया, वो हम मुरली से सुनेंगे। ठीक है? तो टीचर हमारे सामने है और हम स्टूडेंट उससे पढ़ रहे हैं। तो ये दस तारीख के बाबा के महावाक्य मुरली का सार है। मीठे बच्चे अलफ और बे, बाप और वर्षा याद रहे तो खुशी का पारा चढ़ा रहे। ये बहुत सहज सेकंड की बात है।
प्रश्न है, बेअंत खुशी किन बच्चों को रहती है? सदा खुशी का पारा चढ़ा रहे, उसका साधन क्या है? कब खुशी रहेगी किन बच्चों को?
जब पढ़ाई पढ़कर विचार सागर मंथन करती है तो खुशी रहती है।
पढ़ाई पढ़कर विचार सागर मंथन करते, बेअंत खुशी। पढ़ाने वाला कौन है उसकी स्मृति रहे और बेअंत खुशी
बुद्धि में एक बाबा की श्रीमत रहे।
सर्विसेबल बच्चों को।
बुद्धि में एक बाबा की श्रीमत रहे तो भी।
बुद्धि में एक बाबा की श्रीमत रहे तो। बाबा ने कहा है, जो बच्चे अशरीरी बनने का अभ्यास करते, बाप जो सुनाते उसे अच्छी रीति धारण करते हैं, दूसरों को कराते हैं, उन्हें ही बेअंत खुशी रह सकती है। खुशी का पारा सदा चढ़ा रहे, इसके लिए अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान करते रहो। सदा ये स्मृति रहे कि हम अभी सुख और शांति की चोटी पर जा रहे हैं। तो खुशी रहेगी। ओम शांति। बाप दादा का विचार है, आते ही बाबा ने विचार सुनाया कि एक सेकंड में बच्चों से लिखा कर लें कि किसकी याद में बैठे हो। बाबा ने कहा इस लिखने में कोई टाइम नहीं लगता है, हर एक एक सेकंड में लिखकर बाबा को दिखा कर जाए। अभी आप अपनी डायरी में लिखो एक सेकंड में, भले दिखाने नहीं आना, लेकिन कैसे बाबा को याद किया वो लिखो। सबने लिख कर बाप दादा को दिखाया। फिर बाबा ने भी लिखा। बाबा ने जो लिखा सो कोई ने भी नहीं लिखा। सुना, सबने लिखा, लेकिन जो बाबा ने लिखा वो कोई ने नहीं लिखा। आपने क्या लिखा? डॉट। जगमाल भाई क्या लिखा?
बहुत प्यार से याद किया।
बहुत प्यार से याद किया। और राठौड़ भाई क्या लिखा?
स्वर्ग का वर्षा लेने वाले बाप को याद।
स्वर्ग का वर्षा लेने वाले बाप को याद किया। बाबा ने कहा, बाबा ने लिखा अलफ और बे। सुना, बच्चों ने अपना अपना लिखा, तो बाबा ने क्या लिखा? अलफ और बे। कितना सहज है। बाबा कहता है सेकंड भी नहीं लगेगा लिखने में। अलफ माना बाबा और बे माना बादशाही। बाबा पढ़ाते हैं और तुम राजाई प्राप्त करते हो, और जास्ती लिखने की दरकार नहीं है।
तुमने तो लिखने में दो मिनट लगाया ना, बाबा ने तो सेकंड में लिख दिया। अलफ और बे सेकंड की बात है। सन्यासी सिर्फ अलफ को याद करेंगे, तुमको बादशाही भी याद रहेगी। वो सिर्फ एक भगवान को याद करते हैं, हमें बादशाही भी याद है। तो बाबा ने कहा याद की आदत पड़ जाती है, बुद्धि में बैठता है तो खुशी का पारा चढ़ा रहता है। अलफ का अर्थ कितना बड़ा हाईएस्ट चोटी है। एक लिखा तो अलफ, अलफ का अर्थ कितना बड़ा है, हाईएस्ट चोटी। उससे ऊपर और कोई चीज है ही नहीं। तो बाबा ने कहा रहने का स्थान भी ऊंचे से ऊंचा है। अलफ माना बाबा, तो उससे आगे तो कोई चीज है ही नहीं, और उसके रहने का स्थान भी ऊंचे से ऊंचा है। सेकंड में मुक्ति, जीवन मुक्ति का अर्थ भी कोई नहीं जानते, उसका भी जरूर अर्थ तो होगा ना। कहते ना सेकंड में मुक्ति, जीवन मुक्ति मिली, तो उसका कोई अर्थ होगा ना। बच्चा पैदा होता है तो लिखते हैं इतने घंटे, इतने मिनट, इतने सेकंड हुए। टिक टिक चलती रहती है। टिक हुई अलफ बे, बाबा कहता है बस, सुना, सेकंड भी नहीं लगता है। फिर बाबा कहता है कहने की भी दरकार नहीं, याद तो है ही ना हमें, बाबा तो याद है ही ना। तुम बच्चों की इतनी अच्छी अवस्था होनी चाहिए। कितना संक्षिप्त में कितनी गहरी बात बाबा ने कह दी, तुमको बाबा तो याद है ही ना। फिर बाबा कहता है तुम बच्चों की कितनी अच्छी अवस्था होनी चाहिए, परंतु वो तब होगी जब याद टिकेगी। कर लेते हैं लेकिन स्थित होंगे उस स्वरूप में, याद रहेगी।
यहाँ बैठे हो तो बाप और राजा ही याद रहनी चाहिए। बुद्धि देखती है जिसको दिव्य दृष्टि कहा जाता है। आत्मा भी देखती है। आत्मा को बाप ही, बाप ही याद, आत, बाप को आत्मा ही याद करती होगी। तुम भी बाप को याद करो तो राजाई इकट्ठी आ जाएगी। आज बाबा उस बात पर स्पष्ट कर रहे हैं, बाप का माना वर्षा अंडरस्टूड है ही, क्या? तो बाबा कहो तो राजा ही अपने आप आ जाएगी, लेकिन वो संस्कार, वो स्मृति आनी चाहिए कि बस बाबा कहते ही बाबा के वर्षे का अनुभव करे आत्मा। बाबा ने कहा कितना देरी लगती है, यहाँ भी याद में बैठेंगे तो बहुत गदगद होते रहेंगे। सुना आज बाबा क्या होमवर्क दे रहा है, आकर के बैठते तो हो लेकिन गदगद होना है, खुशी में आनंद में रहना है। बाबा भी इसी खुशी में बैठे हैं। बाप को यहाँ कोई बात याद ही नहीं। सुना अनुभव बाबा का, बाबा को यहाँ कोई बात याद ही नहीं और आपको मुरली क्लास में भी फोन बजते रहते हैं, उन्हों के कनेक्शन कोई नहीं कट करते हैं। बाबा ने कहा बाबा को याद करते हैं वहाँ की बातें। बाबा और राजाई जैसे कि दर पर खड़े हैं। बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को के लिए राजाई ले आया हूँ, तुम सिर्फ याद नहीं करते इसलिए तुम्हें खुशी भी नहीं होती है। फिर बाबा ने कहा तुम उठते बैठते अपने को आत्मा समझो और मुझ बाप को याद करो। कितना ऊंचा स्थान है जहां तुम रहते हो। बाबा ने कहा ये दुनिया थोड़ी ही जानती है। मनुष्य मुक्ति में जाने के लिए कितना माथा मारते हैं। अभी मुक्ति धाम है कहाँ, ये तुम समझते हो। उनको तो मुक्ति धाम की नॉलेज भी नहीं है। और बाबा ने कहा आत्मा तो रॉकेट है, हम यहाँ बैठे और एक सेकंड में मुक्तिधाम पहुंच सकते हैं, पहुंच सकते हैं, पहुंचते हैं।
बाबा ने कहा तो फिर पहुंच ही सकते हैं।
तो बाबा ने कहा वो लोग चांद तक जाते हैं, फिर भी पोलार है, आकाश तत्व है ना, पोलार है। तुम तो पोलार से भी बहुत ऊंचे चले जाते हो, आकाश तत्व के भी पार। चंद्रमा तो इस दुनिया का है ना, कि तत्व तो यहाँ के हैं ना, ग्रह भी यहाँ के हैं ना। कहा जाता है सूर्य चांद से परे, आवाज से भी परे, इस शरीर को छोड़ देना है। तुम आते ही हो स्वीट साइलेंस होम से। आने जाने में तुम्हें टाइम नहीं लगता है। घर से यहाँ आने में टाइम लगेगा, लेकिन उस घर आने जाने में टाइम नहीं लगता है। कितना अधिकार बाबा कहता है अपना घर है ना, सुना ये महसूस था, वो अपना घर है ना। यहाँ तो कहाँ भी जाओ तो टाइम लगता है। आत्मा शरीर छोड़ती है तो सेकंड में कहाँ का कहाँ चली जाती है। एक शरीर छोड़ दूसरे में जाकर प्रवेश करती है। तो अपने को आत्मा समझना है। पढ़ रहे हैं स्टूडेंट, क्या पढ़ा रहे बाबा? अपने को आत्मा समझना है। तुम बहुत ऊंच चोटी पर जाते हो। मनुष्य शांति चाहते हैं, शांति की हाईएस्ट चोटी है निराकारी दुनिया, और उस हाईएस्ट टावर पर हम पहुंचते हैं। तो बाबा ने कहा शांति की हाईएस्ट चोटी है निराकारी दुनिया, और सुख की भी हाईएस्ट चोटी
स्वर्ग स्वर्ग स्वर्ग
परमधाम नहीं है,
जीवन मुक्ति।
स्वर्ग है स्वर्ग।
अनुभूति नहीं है। तो बाबा ने कहा सुख की हाईएस्ट चोटी है स्वर्ग। अच्छा, दोनों को, वो अनादि रूप, वो हमारा आदि रूप, वहाँ शांति और वहाँ सुख है। ऊंचे ते ऊंच को, ऊंच ते ऊंच को टावर कहा जाता है। तुम्हारा घर कितना ऊंचा है। दुनिया वाले कभी इन बातों पर ख्याल भी नहीं करते हैं। और भगवान सुबह सुबह हमें पढ़ा रहा है।
उनको ये बातें समझाने वाला कोई है ही नहीं, कोई जानता नहीं है, ना कोई समझाने वाला है।
कोई जानता ही नहीं।
हमें तो रोज बैठ कर के समझा रहा है, रोज प्यार से पढ़ा रहा है। तो बाबा ने कहा उसको कहा जाता है शांति का टावर। मनुष्य तो कहते रहते हैं कि विश्व में शांति हो, परंतु इसका अर्थ नहीं जानते हैं कि शांति कहाँ है। ये लक्ष्मी नारायण ये तो सुख के टावर में है, क्या वहाँ सुख है, ये सुख के टावर में है। वहाँ कोई लोभ लालच नहीं है। सुना, उस दुनिया में कोई भी लोभ लालच नहीं है। वहाँ का खान पान बड़ा रॉयल होता है, फिर सुख भी हाईएस्ट होता है। आज पांच स्वरूपों में स्वर्ग में चक्कर लगाया, महसूस किया मैं वो राजा, हम्म, डबल ताजधारी पहना था ताज, उस स्वरूप में आए, अनुभव किया।
अनुभव
तो बाबा ने कहा वहाँ का खान पान बोलना बड़ा रॉयल होता है, वो है ही सुख का भी हाईएस्ट। उन्हों की महिमा देखो कितनी है। बाबा कहता है महिमा क्यों है?
सर्वगुण संपन्न
सर्वगुण संपन्न है,
टावर पर बैठे हैं ना, सुख के टावर,
टावर पर बैठे हैं इसलिए, सोलह कला संपूर्ण है इसलिए। बाबा ने उसे हट करके जवाब दिया है, उन्हों की महिमा देखो कितनी है, क्योंकि उन्होंने बहुत मेहनत की है।
संगम पर है।
आप कर रहे हो ना, तो महिमा का कारण क्या है? बहुत मेहनत की है। <clears throat>
ॐ शान्ति ॐ शान्ति। अंधकार मन का मिटे, का कटे कलेश, आत्म तृप्ति सुख शांति का एक यही संदेश। योगी बनो पवित्र बनो, योगी बनो पवित्र बनो, जीवन में, जीवन में सचरित्र बनो। योगी बनो पवित्र बनो। निर्मल मन हो निश्चल वाणी, हृदय में छल के प्यार, बहे ज्ञान की पावन गंगा, स्वर्ग बने संसार। ओ योगी बनो पवित्र बनो। मन मधुबन हो दिव्य गुणों की, फैले मधुर सुवास, अमर त्याग की दीप शिखा बन, घर घर करो प्रकाश। ओ योगी बनो पवित्र बनो, जीवन में, जीवन में सचरित्र बनो। ओ योगी बनो पवित्र बनो।
तो बाबा ने कहा उनकी महिमा क्यों है?
मेहनत
तो कर रहे हैं ना मेहनत, क्योंकि उन्होंने बहुत मेहनत की है। ये एक नहीं, सारी माला बनी हुई है। वास्तव में नौ रतन गाए हुए हैं। जरूर उन्होंने गुप्त मेहनत की होगी। क्या इतने सारे में से केवल नौ रत्नों का गायन, तो कितनी मेहनत की होगी। बाप और वर्षे की याद रहे तब ही विकर्म विनाश होंगे। परंतु परंतु क्या होगा? माया याद करने नहीं देती है। कभी काम, कभी क्रोध बहुत तूफानों में ले आती है। अपनी नब्ज देखनी है। नारद को भी कहा, क्या कहा? अपनी शक्ल देखो। तो वो अवस्था अभी है नहीं, बनानी है। बाबा एम ऑब्जेक्ट जरूर बताएंगे। अंदर में पुरुषार्थ करते रहो, आगे चलकर वो अवस्था तुम्हारी होगी। क्या अभी तो अंत आ गया ना, तब अवस्था चाहिए ना। ये तो बाबा ने तब कहा। अशरीरी रहने की प्रैक्टिस करनी है। ये है मूल अभ्यास जो बाबा ने भी बहुत किया। अशरीरी रहने की प्रैक्टिस करनी है। अब जाना है वापस। बाबा ने कहा मुझे याद करो, याद नहीं करेंगे तो तो सजाएं खानी पड़ेंगी और फिर पद भी कम हो जाएगा। ये हैं बहुत सूक्ष्म बातें। वो लोग साइंस में कितना डीप जाते हैं, क्या-क्या बनाते रहते हैं, वो भी संस्कार तो चाहिए ना साइंस के भी, जो फिर वहाँ भी जाकर ये चीज़ें बनाएंगे। सिर्फ ये दुनिया बदली होनी है, यहाँ के संस्कार अनुसार ही वहाँ जाकर के जन्म लेंगे। जैसे लड़ाई वालों की बुद्धि में लड़ाई के संस्कार रहते हैं, तो वो संस्कार ले जाते हैं, लड़ने बगैर रह नहीं सकते। ऑफिसर के पास क्यू लगी रहती है, जिस समय उनको लेते हैं ना, भर्ती करते हैं, तो लंबी लाइन होती है ना, होती कितनी सीट है और कितने हजारे हजारों लोग उसमें फॉर्म भरते हैं। तो बाबा ने कहा भर्ती करते समय फिर जांच करते हैं, कोई बीमारी तो नहीं है, हर चीज़ उनके चेक करते हैं, बीमारी नहीं है, हाइट कितनी है, बॉडी कितनी है, कितना वजन उठा सकते, कितना दौड़ सकते, सारी चेकिंग करते हैं। तो बाबा ने कहा कोई बीमारी तो नहीं है, आँख कान आदि सब ठीक है। लड़ाई में तो सब ठीक चाहिए। तो यहाँ भी देखा जाता है कि कौन कौन विजयमाला का दाना बनेंगे, आँख कान सब ठीक हैं इनके। तुम्हें पुरुषार्थ कर कर्मातीत अवस्था को पाना है। आत्मा अशरीरी आई है और अशरीरी ही जाना है। वहां शरीर का कोई संबंध नहीं, अब अशरीरी बनना है। आज का पाठ पढ़ा रहा है बाबा, अशरीरी बनना है। आत्माएं वहां से आती हैं, आकर शरीर में प्रवेश करती हैं। ढेर की ढेर आत्माएं आती रहती हैं। सबको अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। जो नई पवित्र आत्माएं आती हैं उनको जरूर पहले सुख मिला होगा, इसलिए उनकी महिमा होती है। बड़ा झाड़ है ना, कितने नामी ग्रामी आदमी हैं, अपनी अपनी ताकत अनुसार बहुत सुख में होंगे। तो अब बच्चों को मेहनत करनी है। कौन सी मेहनत करेंगे?
अशरीरी अशरीरी
कर्मातीत अवस्था में पवित्र होकर जाना है। घर तो जाना है, कर्मातीत अवस्था में पवित्र होकर जाना है। अपनी चाल को देखना है। चाल में क्या देखेंगे? हम किसको दुख तो नहीं देते। तो अब बच्चों को मेहनत करनी है। बाप कितना मीठा है, मोस्ट बिलवेड है ना, तो बच्चों को भी बनना है। ये तो तुम बच्चे जानते हो कि बाप अभी यहाँ है। मनुष्यों को थोड़ा ही मालूम है कि बाप यहाँ पर स्थापना का कार्य कर रहे हैं।
फिर भी जन्म जन्मांतर उनको याद करते रहते हैं। शिव के मंदिर में जाकर कितनी पूजा करते हैं, कितनी ऊंची चोटी पर बद्रीनाथ आदि के मंदिर में जाते हैं, कितने मरते हैं तो भी जाते हैं, कहाँ पहाड़ी पर है। तो बाबा ने कहा कितने मेले लगते हैं, क्योंकि वो बहुत मीठा है ना। हर बात का कारण बता रहा है बाबा। तुम्हारी पूजा क्यों हुई, तुम्हारी महिमा क्यों है, तुम बहुत मेहनत करते हो। बाबा की पूजा क्यों करते हैं? क्यों बाबा बहुत मीठा है, दुख करता सुख करता है। तो बाबा ने कहा गाते भी हैं ऊंचे ते ऊंचा भगवान, बुद्धि में निराकार ही याद आएगा। निराकार तो है ही, फिर हैं ब्रह्मा विष्णु शंकर, उनको फिर भगवान नहीं कहेंगे। अभी तुम बच्चे समझते हो हम ही सतो प्रधान देवता थे जब हम विश्व के मालिक थे, तब इतने ढेर मनुष्य नहीं थे हमारे विश्व में, हमारे राज्य में तब इतने ढेर मनुष्य नहीं थे। सिर्फ भारत में ही इनका राज्य होगा, लक्ष्मी नारायण का, बाकी सब चले जाएंगे शांति धाम में। ये सब तुम देखते रहेंगे, इसमें बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। वहां तुमको पहाड़ी आदि पर जाने की दरकार नहीं है। वहां तो है ही सदाबहारी मौसम, हम्म, जा ना टेंशन है। जो फ्रेश होने के लिए जाएं, चलो चक्कर लगा करके आए, ये काम किया, बहुत मेहनत की है, थकावट हुई है। तो बाबा कहता है वहाँ पहाड़ी आदि पर जाने की दरकार नहीं। वहाँ कोई भी एक्सीडेंट आदि नहीं होते हैं। वो तो है ही वंडर ऑफ स्वर्ग। स्वर्ग है, वंडरफुल है, वंडर ऑफ स्वर्ग। जब वो स्वर्ग का वंडर नहीं, स्वर्ग है वन, वंडर ऑफ स्वर्ग। जब स्वर्ग का वंडर नहीं, तब बाबा कहता है माया के वंडर्स बनते हैं। कितने वंडर हैं माया के? सेवन वंडर्स कहते हैं।
तो बाबा ने कहा तब ये वंडर्स बनते हैं। अब ये बातें दुनिया वाले समझ नहीं सकते। अब तुम स्वर्ग में जाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो। वो है सुख का टावर और ये है दुख का टावर। लड़ाई में कितने मनुष्य रोज मरते हैं। तो बाबा ने कहा फिर जन्मते भी हैं ना, मरते इतना है तो जन्म का रेश कम है क्या? जन्मते भी हैं। गाया जाता है ईश्वर का अंत नहीं पाया जाता। क्यों ये गायन है?
क्योंकि ईश्वर बेअंत है।
समझ ही नहीं सकते।
समझ ही नहीं सकते हैं। बाबा सागर है इसलिए अंत नहीं पा सकते।
हर हर गुण शक्ति हर ज्ञान ज्ञान गुण और ज्ञान गुण और हर शक्ति में वो अनलिमिटेड है इसलिए।
बाबा ने उससे विपरीत जवाब दिया है। हाँ, बाबा ने कहा अब ईश्वर तो बिंदी है, उसका क्या अंत पाएंगे? समझा? अनलिमिटेड है वो भी हम जानते हैं, लेकिन आज बाबा क्या उत्तर दे रहा है? ईश्वर तो बिंदी है, उसका क्या अंत पाएंगे? उस बिंदी में सब कुछ समाया हुआ है, लेकिन वो क्या है? बिंदी है। बाप कहते हैं इस रचना के आदि मध्य अंत को कोई नहीं जानते। साधु संत कोई रचता और रचना का अंत नहीं पा सकते हैं। तुमको तो बाप पढ़ाते हैं, इसको पढ़ाई कहा जाता है। पढ़ रहे हैं ना सब स्टूडेंट बैठे हैं ना, तुमको तो बाप पढ़ाते हैं। सृष्टि चक्र के राज को तुम बच्चे ही जानते जा रहे हो, वो तो कहते हैं हम नहीं जानते चक्र को। अथवा बाबा ने कहा कह देते हैं ये लाखों वर्ष का है। अब बाप ने समझाया है ये जो कुछ तुम यहाँ देखते हो वो वहाँ रहेगा नहीं। जो कुछ देखते हो वो वहाँ रहेगा नहीं। किसी ने कहा इतने अच्छे अच्छे रोड बन रहे हैं, इतना विकास हो रहा है, इतने सब बना रहे हैं, कुछ भी नहीं रहेगा।
कितना खर्चा कर रहे हैं,
कितना खर्चा कर रहे हैं। और बाबा ने कहा कुछ भी नहीं रहेगा, लेकिन जो बनेगा वो
उससे अच्छा बना।
वो तो कल्पना भी नहीं कर सकते हैं इसकी भेंट में, क्योंकि हर चीज सतो प्रधान सोलह कला से भरपूर है, प्रकृति भी।
तो बाबा ने कहा ये वहां नहीं रहेगा। स्वर्ग है टावर ऑफ सुख, यहाँ है दुख ही दुख। अचानक मौत ऐसा आएगा जो सब खत्म हो जाएंगे। बाबा कहता है मौत देखना ये कोई मासी का घर नहीं है। अभी कल्पना तो करो, इतना बड़ा विनाश, कहाँ खून की नदी बह रही है, कहाँ फ्लड में लोग बहते चिल्लाते जा रहे हैं, तो इतना बड़ा विनाश देखना ये कोई मासी का घर नहीं है। अभी तो सुन रहे हैं इसलिए सहज लगता है। वो एक व्यक्ति का मर्डर साथ में हो जाए तो सारी रात नींद नहीं आए।
ब्रह्मा बाबा को साक्षात्कार हुआ था तो बाबा ने बोला बस कर।
बस करो बस करो, बाबा नहीं सहन कर सका था। इनको कहा जाता है दुख की चोटी, वो है सुख की चोटी, बस तीसरा कोई अक्षर नहीं। तुम्हारे में भी बहुत हैं जो सुनते रहते हैं, परंतु धारणा नहीं होती है।
धारण नहीं करते।
धारणा तब हो
जब
जब बुद्धि गोल्डन एज हो। धारणा नहीं होती तो फिर खुशी भी नहीं होती। तो ना सुन रहे हैं भले ज्ञान में चल रहे हैं, लेकिन ज्ञान की धारणा नहीं तो खुशी भी नहीं रहती। एकदम हाईएस्ट पढ़ाई वाले भी तो पढ़ाई वाले भी हैं तो लोएस्ट भी हैं। पढ़ाई में फर्क तो रहता है ना। उन्हों को कितना भी बेहद का बाप समझाए परंतु कभी भी समझेंगे नहीं।
पार्टी ऐसा है।
तो ना याद भी कर तो तुम पवित्र कभी नहीं बन सकेंगे। बाप ही चुंबक है। बाबा को बोलो हमारे में कोई ऐसा नहीं है। लोएस्ट पढ़ाई वाला स्टूडेंट है कोई यहाँ? हम सब हाईएस्ट पढ़ाई पढ़ने वाले, जो बाबा हमें श्रीमत दे उसको समझते समझते अपने जीवन में धारण करने वाले हैं। बाप ही चुंबक है, वो एकदम हाईएस्ट टावर वाला है, उन पर कभी भी कट नहीं चढ़ सकती। बाकी सब पर कट चढ़ी हुई है। उनको उतार फिर सतो प्रधान बनना है। बाप कहते हैं मामे कम याद करो और कोई में भी ममत ना रहे। शाहूकारों को तो सारा दिन क्या होगा, धन दौलत ही याद आता रहेगा। गरीबों को तो कुछ है ही नहीं, परंतु गरीब भी कुछ समझदार तो हो ना।
समझा? भले धन नहीं है लेकिन समझदारी तो चाहिए ना। जो धारणा कर सकें, याद बिगर किचड़ा कैसे निकलेगा, हम पवित्र कैसे बनेंगे। बाबा ने कहा इसमें मेहनत है। बाप आते हैं टावर पर ले जाने, तो श्रीमत पर चलना पड़े। पहले नंबर में लक्ष्मी नारायण का ही गायन है। वो एकदम टावर में होंगे, फिर कुछ कुछ <clears throat> कम होता जाएगा। नई दुनिया को ही टावर ऑफ सुख कहा जाता है। वहाँ कोई भी मैली चीज <clears throat> होती नहीं। बाबा ने कहा ऐसी मिट्टी हवाएं वहाँ लगती नहीं जो मकान को खराब करे। यहाँ तो देखो आठ दिन में क्या हाल हो जाता है। रोज तो साफ करते हैं, मकान में ऊपर में चारों तरफ में मिट्टियाँ जम जाती हैं, तो वहाँ ऐसी मिट्टियाँ नहीं जमेंगी। बाबा ने कहा स्वर्ग की तो बहुत महिमा है, उसके लिए पुरुषार्थ करना है। लक्ष्मी नारायण कितने ऊंच हैं, उनको देखने से ही दिल खुश हो जाती है। आगे चलकर बहुतों को साक्षात्कार होते रहेंगे। शुरू में कितने साक्षात्कार होते थे, बाबा ने कितना जलवा दिखाया, ताज आदि पहनकर आते थे। अब वो चीजें तो वहाँ यहाँ मिल ना सके। बाबा तो जौहरी है। आगे जो पचास हजार में मणि लेते थे, अब वो पचास लाख में भी न मिले। तो ना बाबा के समय पर जो पचास हजार जिसकी कीमत, और ये राइट है, अभी तो पचास लाख में कुछ भी नहीं है, पचास लाख।
धीरे धीरे का
तुम स्वर्ग के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो, वहाँ अथाह सुख है। बाप इतना पढ़ाते हैं, परंतु बच्चों में रात दिन का फर्क पड़ जाता है। जितना पढ़ाते हैं फर्क कौन सा पड़ता है?
पद का
समझ समझ में समझ में।
कहाँ राजा रानी और कहाँ दास दासियाँ। पढ़ाया तो सबको एक ही ना, पद कितना अंतर आ गया।
राजयोग पढ़ाया।
कहाँ राजा रानी और कहाँ दास दासियाँ। जो अच्छी रीति पढ़ते और पढ़ाते हैं वो छिपे नहीं रह सकते।
या कोई के किसको भले पता नहीं, मैं तो बड़ा अच्छा हूँ। <clears throat> तो बाबा ने क्या कहा? छिपे नहीं रह सकते। झट कहेंगे बाबा हम फलानी जगह जाकर सर्विस करते हैं, सर्विस तो ढेर पड़ी है। और अभी तो सर्विस का स्वरूप ही बदल गया। मनसा से शक्तिशाली वाइब्रेशंस फैलाओ। <clears throat> तुम्हें इस जंगल को मंगल बनाना है, इस दुनिया को। रोटी टुक्कड़ खाया ना खाया, ये भागे सर्विस पर। ना, कितनी बाबा सर्विस चाहता है। रोटी टुक्कड़ खाया नहीं खाया, ये भागे सर्विस पर। धंधे वाले लोग ऐसे करते हैं, होता है ना, खाने बैठे होंगे तो भी फोन चलते होंगे, फटाफट खाया। और ये एक बार कहाँ लेने गए, वो बेचारा तीन बजा था, तो टिफिन निकाल करके खाना शुरू किया। जैसे उसने खाना शुरू किया ऐसे हम लोग पहुँचे और भी आए, फटाफट टिफिन बंद करके रख दिया। ग्राहक आया तो धंधा करेगा ना, या पहले कहेगा पहले मैं खा लूँ आप बैठो। हम क्या कहते हैं, हम क्या करते हैं? तो बाबा ने कहा अच्छा ग्राहक आ जाता है, फिर खाया ना खाया भागे, धन कमाने का शौक रहता है। हमें भी शौक चाहिए।
नशा और निश्चय शौक।
ये तो बेहद के बाप से अथाह धन मिलता है, बल थोड़ा टाइम पड़ा है, परंतु बाबा ने कहा कल शरीर छूट जाए तो
उसके बाद क्या मिलेगा?
क्या भले समय है थोड़ा, लेकिन कल शरीर छूट जाए तो शरीर पर कोई भरोसा नहीं है, बाकी विनाश तो होना ही है। तुम्हारे लिए तो विनाश क्या है?
तोहफा तोहफा है।
बाबा कहते हैं मिरुआ मौत मलू का शिकार।
तुम्हारी खुशी का पारावार नहीं। भले विनाश हो रहा है तो भी हम खुश हैं, हमारी दुनिया कैसे आएगी, उसके लिए तो ये सब हो रहा है ना। तो तुम्हारी खुशी का पारावार नहीं। तुमको बहुतों का कल्याण करना है, पिछाड़ी को कर्मातीत अवस्था होनी है। तुम याद करते करते अशरीरी बन जाएंगे। आज अशरीरी का पाठ पक्का करा रहा है ना, तुम याद करते करते अशरीरी बन जाएंगे, तब अनायास ही उड़ेंगे। ये बड़ी मेहनत है, बन तो जाएंगे लेकिन इसमें बड़ी मेहनत है। कोई तो बहुत सर्विस करते हैं, सारा दिन म्यूजियम समझाने पर खड़े रहते हैं, दिन रात सर्विस पर तत्पर हैं। सैकड़ों म्यूजियम खुल जाएंगे, लाखों लोग तुम्हारे पास आएंगे। अभी तो बड़ी बड़ी सभाएं होती रहती हैं ना। तुमको फुर्सत भी नहीं मिलेगी, सबसे जास्ती तुम्हारे दुकान निकलेंगे, फुर्सत भी नहीं मिलेगी। माताएं रेडी हैं? दुकान तो खोलने के लिए दुकान देने वाले तैयार हैं, दुकान संभालने के लिए कौन कौन रेडी है? कहाँ भी सेंटर पर <clears throat> भेजे सेवा पर के जाओ सेवा करो तो
करना ही है।
सोचो सोचो बाबा क्या कह रहा है। हाँ?
पाँच वाली क्लास में
तो बाबा ने कहा सबसे जास्ती तुम्हारे दुकान निकलेंगे इन अविनाशी ज्ञान रत्नों के। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते नमस्ते। पहली पॉइंट है ज्ञान की धारणा करने के लिए अपनी बुद्धि गोल्डन एज बनाओ। बाप की याद के सिवाय और किसी भी चीज में ममत्व न रहे। दूसरी पॉइंट है, कर्मातीत अवस्था को प्राप्त कर घर जाने के लिए अशरीरी बनने का अभ्यास करो। अपनी चाल भी देखो कि किसको दुख तो नहीं देते। बाप समान मीठे बने हैं। वरदान है। सहन शक्ति की धारणा द्वारा सत्यता को अपनाने वाले सदा के विजयी भव। समझा? सहन शक्ति की धारणा द्वारा सत्यता को अपनाने वाले सदा के विजयी भव।
सत्य सदा के विजयी
दुनिया वाले कहते हैं आजकल सच्चे लोगों का चलना ही मुश्किल है,
कहते हैं।
झूठ बोलना ही पड़ेगा। कई ब्राह्मण आत्माएं भी ऐसा समझती हैं। सुना, दुनिया वाले तो कहते हैं, लेकिन कई ब्राह्मण आत्माएं भी ऐसा समझती हैं कि कहाँ कहाँ चतुराई से तो चलना ही पड़ता है। लेकिन ब्रह्मा बाप को देखा, सत्यता व पवित्रता के लिए कितनी अपोजिशन हुई, फिर भी घबराए नहीं। ये बहुत बड़ा कर्म का हिसाब किताब है। हम चतुराई से उस बात को पास कर लेते हैं और खुश होते हैं, देखा हमने इनको बना दिया, अपनी बात मनवा ली, देखा इसने ऐसे कह दिया। फिर दूसरे को लगता है ये ऐसे करता है, इसका होता है तो मैं भी करूं।
लेकिन चतुराई हमेशा नहीं चलती है और चतुराई का परिणाम भी आपको अंदर से शांति और शक्ति का अनुभव नहीं होने देगा। इसलिए चतुराई नहीं यूज करो, होशियारी से काम करो, समझदारी से काम करो। तो बाबा ने कहा, ब्रह्मा बाबा की कितनी अपोजिशन हुई, बाबा कभी घबराए नहीं। सत्यता के लिए क्या चाहिए?
सहनशीलता
सहन शक्ति की आवश्यकता होती है। उसको ही जो सच होता है ना, सबसे ज्यादा सहन करना पड़ता है। इसलिए बाबा ने कहा सहन शक्ति की आवश्यकता होती है, सहन करना पड़ता है, झुकना पड़ता है, हार माननी पड़ती है। सुन रहे हैं, समझ रहे हैं? मैंने नहीं किया फिर भी अगर कह रहे हैं तो हम क्या कहते हैं, अच्छा ठीक है, आप झुक जाओ, हार मान ली। लेकिन वो हार मानना आपकी हार नहीं है, जीत है।
सदा की सदा की
लेकिन हम क्या करते हैं, मैं हूं ही नहीं ऐसी, मैंने किया ही नहीं ऐसा, तो अपने को सत्य सिद्ध करते हैं। और बाबा ने यह हमेशा पढ़ाया है, कभी भी सत्यता को सिद्ध नहीं करो, सत्य स्वयं प्रकाशित है। लेकिन जब ये थोड़ा समय में अंधकार का बादल हट जाएगा तो सत्य प्रत्यक्ष होगा, तब तक आपको सहन करना पड़ेगा। हैं सहन करने के लिए तैयार? मैं क्यों करूं? हम्म?
सहन ही नहीं होता नेचर होगा।
मेरे से सहन नहीं होता है। और फिर कहें कितना सहन करूं? जब तक हम मूर्ति नहीं बने हैं तब तक कोई ना कोई ठक ठक करता रहेगा। किसको दिखाई दिया आंख बरोबर नहीं है तो ठक ठक करेगा, किसको ये बरोबर नहीं दिखाई देता है तो ठक ठक करेगा। जब मूर्ति संपूर्ण बन जाएगी तो अपने आप ठक ठक करना छोड़ देंगे। तो बाबा ने कहा हार माननी पड़ती है, लेकिन वो हार नहीं है, वो सदा की विजय है। स्लोगन है प्रसन्न रहना और प्रसन्न करना, ये है दुआएं देना और दुआएं लेना। अव्यक्ति इशारा है बाबा का। मेरा तो एक बाबा और मेरा सब कुछ इस एक में समा जाए। मेरा एक बाबा और मेरा सब कुछ इस एक में समा जाए। जहाँ चाहो, जैसे चाहो,
जितना।
जितना समय चाहो उतना समय मन एकाग्र हो जाए। इसको कहा जाता है मन वश में है।
बना
इस एकाग्रता अर्थात एक रस स्वीट साइलेंस की स्थिति द्वारा सहज ही डबल लाइट फरिश्ता स्वरूप की अनुभूति होती है। आज का अभ्यास है बुधवार संपूर्ण समर्पणमय। દરેક કર્મમાં કરણ કરાવનહારની સ્મૃતિ અને અનુભૂતિ। संपूर्ण समर्पण में तो उसका अभ्यास क्या करेंगे? हर एक कर्म में करण करावनहार की स्मृति।
करण
आज का स्वमान है मैं एक रस हूँ। चलो आज हमारे पास अभियान या।